2019 में होने वाले लोकसभा चुनाओ को देखते हुए एक बार फिर से तीसरे मोर्चे की कवाई शुरू हो गई है और इस कड़ी में आंदर प्रदेश के मुखिया चंदरवाबू नाइडू ने दिल्ली के आंदर भवन में दिल्ली के मुख्मंतरी хотя जिवाल से मुलाकात की चंदरवाबू नाइडू के जिवाल के अलावा लोक्तांत्रिक जनता अदल के नेता शराद यादव से भी म ये मुलाकातें बेहद एहम हैं चुकि लोकसबा चुनाओ से पहले जो एक महां गटबंधन को देखा जा रहा है उसके सरूप को ये मुलाकातें तै कर सकती हैं हाला कि इसको जटका जरूर लगा है मायावती ने जिस तरह से मंद्रप्रदेश और 36 कर में कॉंग्रिस से समर्थन वापस लेने की बात कही और कहा कि वो गटबंधन में नहीं जाएंगी उसके बाद से हालात बदले हैं लेकिन ये जो मुलाकातें हुई हैं इससे ये कयास जरूर लगाये जा रहे हैं कि आने वाले वक्त में तमाम जो गैर एंडिये पार्टिया हैं हलांकि तेलकुदेशम भी एंडिये में शामिल थी लेकिन आंदरपरदेश को विशेश राज का दर्जा दिये जाने की मांग को लेकर टीडीपी लगाता किंद सरकार से बादचीत करती रही और जब किन सरकार ने इससे इंकार कर दिया तो टीडीपी ने NDA से अपना रिष्टा खतम कर लिया और अलग होकर अब जो महांगट बंदन के दल है यानि जो गैर NDA के दल है उनसे चंदरबाबू नाइडू नजदीक या बढ़ा रहे हैं तो ये मुलाकाते होने लगी है और अब देखना होगा कि आने वाले वक्त में ये मुलाकाते क्या सुरूप लेती हैं